नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. Mesh Rashi वालों, बुध का राशि परिवर्तन हो रहा है। बुध जो नौ ग्रहों में बुद्धि के कारक हैं, आपकी वाणी आपके व्यापार के कारक हैं और संचार के भी कारक हैं। अब बुध देव अभी तक अपने ही घर कन्या राशि में थे। अब यहाँ से निकलकर 22 सितंबर को अपने मित्र शुक्र के घर तुला राशि में प्रवेश करेंगे। तुला राशि में 14 अक्टूबर को तुला राशि में रहते हुए ही वक्री हो जाएंगे और 3 नवंबर को तुला राशि में ही पुनः मार्गी होंगे। 28 नवंबर को वो यहाँ से निकलकर वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे, यानी 22 सितंबर से 28 नवंबर तक आप मेष राशि वालों के जीवन पर इस बुध के राशि परिवर्तन का क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। देखिए, बुध देव आपकी राशि से सप्तम भाव में आएंगे। अब सप्तम भाव से आपके पार्टनरशिप, आपके जीवन साथी के बारे में जाना जाता है और बुध देव यहाँ पर आने से जीवन में चुनौतियाँ बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना होगा। अब सप्तम भाव में बुध जब वक्री होंगे तब क्या होगा? देखिए, अगर पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो आपको अपने पार्टनर के साथ यानी साझेदार के साथ संबंध बेहतर बनाकर चलना होगा। दूसरी बात, नहीं तो यहाँ पर बेवजह विवाद भी होगा, तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान दें। अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं, पुराना आपका मित्र इस समय फिर से आपके पास लौट कर आ सकता है, यानी कुछ रिश्ते जो कहीं आपसे छूट गए थे, कहीं दूर हो गए थे किसी कारणवश, वो एक बार फिर से जुड़ेगा। आपके रिश्तों में जो दूरियां थी वो समाप्त होंगी और इस समय आप बस ये समझ लें कि आप अपने लव के साथ हर तरह के विवाद को सुलझाकर एक बार फिर से आगे बढ़ने की कोशिश करते नजर आएंगे। तो रिश्ते मजबूत होंगे। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप विवाह करना चाहते हैं, आप अविवाहित हैं, तो जब तक कि बुध वक्री हैं तब तक विवाह की बातें ना करें। जब बुध मार्गी हो जाएंगे 3 नवंबर, तब यहाँ से आप चीज़ों को करें तो बेहतर होगा, नहीं तो परेशानी बढ़ेगा। अगर आप बिजनेसमैन हैं, पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं, तो आप अपने व्यवसाय पर फोकस करें और आपसी सलाह के साथ तमाम चीज़ों को मैनेज करें, अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर तरीके से बांटें तो बेहतर होगा। बिना किसी बाधा के काम पूरे हो सकेंगे। बेवजह के विवाद करना, झगड़े लड़ाई करना जैसी चीज़ों से बचिए, क्योंकि यहाँ पर इन चीज़ों से आपको कुछ लाभ नहीं होगा। हाँ, आपके रिश्तों में ज़रूर दरारें आएंगी। अब हम बात करें अगर इस समय धन की, तो धन को लेकर थोड़े से संभल के रहें, क्योंकि आपके खर्चे बढ़ रहे हैं। किसी को भी कर्ज देने से बचिए, क्योंकि इस समय दिया गया पैसा आपको वापस मिल जाए इसकी संभावना बहुत कम है।
और बेवजह किसी के साथ झगड़े, लड़ाई, वाद विवाद भी ना करें, क्योंकि थोड़ा सा क्रोध की अधिकता रह सकती है। अब सातवें भाव में यहाँ पर बुध के आने से परिवार के लोगों के साथ थोड़ा सा मतभेद हो सकता है, तो अपने क्रोध पे कंट्रोल बनाए रखें और रिश्तों को मजबूती दें। किसी पुरानी बात को लेकर चर्चा करना, बेवजह बहस करना जैसी चीज़ों को छोड़ दें। धन के मामलों में आप लकी रहेंगे। कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा है, काम में सफलता मिलेगी, क्योंकि सप्तम भाव का बुध आपके लिए सफलता दिलाने वाला होगा। नए व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो आप सोच विचार कर आगे बढ़ सकते हैं। वैसे तो जॉब में परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो भी अच्छे अवसर मिलेंगे। अगर सरकारी आ, काम वगैरह करते हैं, सरकारी कार्य आपके अधूरे हैं, निपटाना चाहते हैं तो निपटा लें। विदेश यात्रा, विदेशी नागरिकता के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो भी बहुत अच्छा वक्त है। आपकी राशि पर सप्तम दृष्टि पड़ रही है बुध की, तो यहाँ पर थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य के प्रति ध्यान देना होगा और थोड़े से क्रोध का ध्यान रखें। वैसे शादी विवाह संबंधी चीज़ें भी आपके लिए बेहतर होगी। कुल मिलाकर ये बुध का परिवर्तन अच्छा तो है, पर कुछ मामलों में बहुत गड़बड़ है। क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए? देखिए, सबसे पहली बात तो मेष राशि वालों, बुध को बेहतर करने के लिए आप बुधवार के दिन गाय को हरा चारा खिलाएं तो आपको राहत मिलेगी। हम आपसे विदा लेना चाहेंगे। अगर लाइव से मैच करें तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।